नमस्कार, मैं शिवानी Bihari news में आप सभी का स्वागत करती हूँ। फिर इस नए वीडियो में लेकर आई हूँ मैं आपके लिए कुछ नई जानकारी। आज हम लोग बात करेंगे कटहल के बारे में। अगर आप लोगों ने खाया होगा तो पता ही होगा कटहल की सब्जी कितनी स्वादिष्ट होती है। हो सकता है ये सबको पसंद ना आए, लेकिन खासकर अधिकतर लोगों की ये पसंद होती है। कटहल को तो वैसे सब्जी में ही शामिल किया जाता है, लेकिन कई जगह इसे सब्जी और फल दोनों माना जाता है। यह बहुत ही गुणकारी और सेहतमंद सब्जी है। कटहल के फायदे जानने से पहले हम जानेंगे कि अलग-अलग देशों और राज्यों में उसके महत्व के बारे में। तो मैं आपको बता दूं कि कटहल बांग्लादेश और श्रीलंका का राष्ट्रीय फल है, जबकि भारतीय राज्यों केरल और तमिलनाडु में भी इसे राज्य फल का दर्जा दिया गया है। यह भारत की मूल उपज है, विशेषकर महाराष्ट्र, कर्नाटक और केरल राज्य में, जहां इसकी खेती 3000 से 6000 साल पहले से की जा रही है। अब जानेंगे हम लोग कटहल के अनोखे फायदे। कटहल के अंदर कई पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं, जैसे vitamin A, C, thiamine, potassium, calcium, riboflavin, iron, niacin और जिंक आदि। इसमें खूब सारा fiber पाया जाता है। इसमें बिल्कुल भी कैलोरी नहीं होती है। पके हुए कटहल के पल्प को अच्छी तरह से मैश करके पानी में उबाला जाए और इस मिश्रण को ठंडा कर एक गिलास पीने से ताजगी आती है। यह दिल के रोगियों के लिए उतना ही उपयोगी। थायराइड से पीड़ित लोगों को भी कटहल खाना चाहिए, क्योंकि इसमें मौजूद और कॉपर थायराइड को नियंत्रित करने में सहायता करता है। कटहल में Potassium पाया जाता है, जो कि दिल की हर समस्या को दूर करता है, क्योंकि यह ब्लड प्रेशर को कम करता है। इस रेशेदार फल में Iron की मात्रा बहुत अधिक पाया जाता है, जिससे यह एनीमिया के रोग में बहुत लाभदायक है। हड्डियों के लिए यह फल बहुत गुणकारी होता है। इसमें मौजूद मैग्नीशियम हड्डी में मजबूती लाता है और ऑस्टियोपोरोसिस की समस्या से भी बचाता है। इसमें पाया जाने वाला विटामिन C और ए रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, यहाँ तक कि यह बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शन से भी बचाता है। कटहल अल्सर, कब्ज और पाचन संबंधी समस्या को भी दूर करता है। इसमें Vitamin A पाया जाता है, जिससे आंखों की रोशनी बढ़ती है और त्वचा निखरती है। कटहल के बीजों में ढेर सारा फाइन न्यूट्रिएंट्स होता है, जो कैंसर से लड़ने में मदद करता है। तो ये रहे कटहल खाने के इतने सारे फायदे। ऐसे ही जानकारियों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. फिर मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।